जब राजिस्तान के महशूर फिल्मेकर ताराचन बढ़जात्या की फिल्म कंपनी राजश्री प्रोडक्शन बंध होने के कगार पर थी और कंपनी ने फिल्म निर्मान बंध करने की सोच ली थी तब एक बार मैंने प्यार किया की घोशना ने चौकाया था बढ़जात्या परिवार के सूरज बढ़जात्या पहली बार फिल्म निर्देशित करने वाले थे और संगीत की जिम्मेदारी मराठी फिल्मों के संगीतकार राम लक्षमन को सौपी गई थी मैंने प्यार किया का संगीत सुपर हिट हुआ और एक के बाद एक नहीं अनेको फिल्मों में राम लक्षमन ने म्यूजिक दिया यह है 1988 की बात है राजश्री की सुपर हिट फिल्म हम आपके है कौन वे हम साथ साथ है के संगीतकार राम लक्षमन आज दुनिया को छोड़ कर चले गए करीब 200 फिल्मों में काम करने वाले विजय काशिनात पाटिल एक इनसान थे जो सदैव अपनी टीम के नाम से जाने गए राम लक्षमन सदैव अपने पहनावे के कारण जाने जाते थे वे प्राय गैलिस पहना करते थे और अपनी रिकॉर्डिंग्स जादा तर बॉम्बे लैब में किया करते थे और उनका म्यूजिक अरेंजमेंट उत्तम सिंग किया करते थे राम लक्षमन का असली नाम विजय काशिनात पाटिल था उन्होंने करीब 200 से भी जादा फिल्मों में म्यूजिक दिया था जिसमें हिंदी, भोजपुरी और मराठी फिल्में शामिल रही मशूर ब्लॉकबस्टर फिल्में जैसे मैंने प्यार किया हम आपके एकॉन और हम साथ साथ है का म्यूजिक देने वाले 89 वर्षिय संगीतकार राम लक्ष्मन यानि विजय पाटिल का नाकपुर में निधन हो गया वे लंबे समय से बिमार चल रहे थे और शनिवार को उन्होंने आखरी साथ से ली सबसे पहले विजय पाटिल को इंडस्टरी में लेकर आये थे दादा कोणके जिनकी मराठी फिल्मों में उन्होंने अपने काम की शुरुवात की थी फिर दादा कोणके की कई हिंदी फिल्मों में भी विजय पाटिल ने संगीत दिया विजय पाटिल के निधन पर लता मंगेशकर ने दुख जता है उन्होंने ट्वीट कर लिखा, मुझे अभी पता चला कि बहुत गुणी और लोकप्रिय संगीतकार राम लक्षमण जी विजय पाटिल का स्वर्गवास हुआ। राम का निधन 1976 में हो गया था। उस समय उन्होंने अपनी पहली हिंदी फिल्म एजेंट विनोद का म्यूजिक पूरा किया था। फिल्म की रिलीज के बाद तक विजय ने अपनी जोडी राम लक्षमण के नाम से ही कायम रखी और अकेले ही हिंदी और मराथी फिल्मों में सं साथ है तक राश्च्री प्रोडक्शन की सुपर हिट फिल्मों का म्यूजिक उन्होंने ही दिया। राश्च्री प्रोडक्शन के अलावा राम लक्षमण ने 100 डेज, मनमोन देसाई की अनमोल और I Love You जैसी फिल्मों का भी म्यूजिक दिया। लेकिन पहचान राश्च्री प्रोडक्शन की फिल्मों के गानों से ही मिली।